Reptile का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Reptile का इस्तेमाल noun और एडजेक्टिव दोनों तरीके से किया जाता है। noun के रूप में Reptile का अर्थ होता है सांप, कीड़ा, सर्पणशील जंतु यानी कि सांप के जैसा कोई भी जानवर या रेंगने वाला कोई भी जानवर, यानी कि रेंगने वाला कोई भी जानवर या जंतु होता है तो उसे हम Reptile कहते हैं। एडजेक्टिव के रूप में इसका अर्थ होता है रेंगने वाला जंतु या रेंगने वाला या सांप का। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि भूमि सरीसृप जीवन से भरी हुई है तो आप कहेंगे the land is teeming with reptile life. The land is teeming with reptile life. सरीसृप जीवन का मतलब है कि रेंगने वाले जानवरों से भरी हुई है। या अगर आप ये कहना चाहें कि मेंढक एक सरीसृप नहीं है, यानी कि एक रेंगने वाला जानवर नहीं है, तो आप कहेंगे the frog is not a reptile. The frog is not a reptile.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।